Hello guys, good morning. कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल IWILL पर, जिसमें कि हम कर रहे थे अपने FEBRUARY के CURRENT AFFAIRS का क्यू एंड ए सेक्शन, और हम इसमें फर्स्ट पार्ट अपना कर चुके हैं। अब हम आ जाते हैं अपने सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट का पहला क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपको और भी हमारी कोई सीरीज़ देखनी है तो आप हमारे चैनल पे जाके और प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, बहुत सारे उसमें हमारी सीरीज़ चल रही हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, Consider the following statements about Truenat. Consider the following statements about Truenat. Truenat क्या है? Truenat का जो क्वेश्चन है वो एक बार पहले भी आ चुका है current affairs के क्वेश्चंस में। ठीक है, फर्स्ट है Truenat is a small chip based portable battery operated device that was developed to detect TB. Second है D W H O has not approved it. जो ट्रूनेट है ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है कोविड को डिटेक्ट करने में। ठीक है, कोविड को डिटेक्ट करने में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है, उसमें आया था एक ट्रूनेट वाला क्वेश्चन। तो अभी ये फिर से आ गया केवल ट्रूनेट के बारे में। ट्रूनेट क्या है एक, देखो बिल्कुल सही है कि Truenat is a small chip based portable battery operated device that was developed to detect TB. TB को डिटेक्ट करने के लिए ये एक डिवाइस बनाया गया था। किसने बनाया ये? एक इंडियन फर्म है जिसका नाम क्या है, एक इंडियन फर्म है जिसका नाम है Mol bio diagnostic private limited, diagnostic private limited. ठीक है, फंड इसको किसने किया है? इसको फंड किया है बिग टेक लैब ने। बिग टेक लैब जो कि कहाँ पे है? बिग टेक लैब है गोवा में। ठीक है, इसने इसको फंड किया है। दूसरा क्या है कि अभी जो ट्रूनेट है वो कोविड नाइन्टीन के लिए भी अप्रूव कर दिए है। किसने? आईसीएमआर ने कोविड नाइन्टीन को डिटेक्ट करने के लिए भी इसको वो कर दिया गया है, अप्रूव कर दिया गया है कि आप इससे कोविड की टेस्टिंग भी कर सकते हो। पहले क्या था, ये जो ट्रूनेट डेवलप की गई थी, जब ट्रूनेट डेवलप की गई थी ये केवल और केवल किसके लिए कर गई थी? टीबी के लिए की गई थी कि टीबी के मतलब एक एक घंटे के अंदर ये टीबी का टेस्ट कर देती है। ठीक है, और केवल टीबी का टेस्ट ही नहीं, टीबी का केवल मतलब केवल टीबी को डिटेक्ट ही नहीं करती ये, उसमें जो रिफामाइसिन जो एक उसमें दवाई लेते हैं ना, रिफामाइसिन, रिफाम्पिसिन, रिफाम्पिसिन क्या नाम है, रिफाम्पिसिन, ठीक है, ये एक दवाई लेते हैं उसमें, तो इससे रेजिस्टेंस हुआ है कि नहीं बॉडी में, उसका भी मतलब उसको भी डिटेक्ट करती है। मतलब टीबी को तो डिटेक्ट करती है, उसके अलावा इसके रेजिस्टेंस को भी वो डिटेक्ट करती है, तो दोनों चीज़ों को ये डिटेक्ट कर सकती है। दूसरा इसमें क्या है, एक घंटे के अंदर रिजल्ट आ जाता है। ठीक है, तीसरा क्या है कि इसमें इसमें तीसरा क्या है कि जो, अ, ये जो है आप स्पूटम से ही इसको, मतलब इसमें ब्लड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसमें आप स्पूटम से ही चेक करवा सकते हो अपने, मतलब टेस्टिंग करवा सकते हो। उसके अलावा 100% लगभग इसके एक्यूरेट रिजल्ट्स हैं और ज़्यादा इसमें जो है ट्रेनिंग की भी ज़रूरत नहीं है। मतलब ये फ़ायदे हैं कि इसमें मिनिमल ट्रेनिंग चाहिए वो करने के लिए, टेस्ट करने के लिए कोई इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग करवाने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों है, अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों? क्योंकि अब इंडिया में, मतलब इंडिया में, अ, टीबी, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा टीबी के पेशेंट्स हैं। इंडिया में वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा टीबी के पेशेंट्स हैं, most number of TB patients India में हैं टीबी के, ठीक है। किसके अकॉर्डिंग? एक है global TB report, global TB report 2019 में आई थी, उसने बताया था कि, अ, 2018 में इंडिया में, 2018 में इंडिया में कितने थे, 26.9 लाख पेशेंट्स थे। कि-, किसके? टीबी के, 26 लाख पेशेंट्स 2018 में, ठीक है। ये किसने बताया है? ग्लोबल टीबी रिपोर्ट की रिपोर्ट है। और एक और, एक और रिपोर्ट है हमारी national strategy plan for, uh, TB elimination, ठीक है, national strategic plan for TB elimination, जो कि 2017 से, अ, 2025 में उसने बताया है, अ, 25 तक का उसका टारगेट है, ठीक है। और उसने क्या बताया है? उसने बताया कि हर साल इंडिया में 4,80,000 डेथ जो है वो टीबी के कारण होती हैं। 4,80,000 जो डेथ हैं वो टीबी के कारण होती हैं। और, अ, 1400, अ, हर दिन, हर दिन 1400 से ऊपर, 1400 से ज़्यादा ही डेथ होती है टीबी के कारण। तो इतना ज़्यादा ये है, तो इसको डिटेक्ट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके डिटेक्शन के लिए एक सिंपल टेक्नोलॉजी चाहिए थी जो कि डेवलप की गई है, उसका नाम है ट्रूनेट, ठीक है। और इसमें बोला है सेकंड स्टेट में कि डब्ल्यू एच ओ ने इसको अप्रूव नहीं किया, नहीं, डब्ल्यू एच ओ ने भी इसको अप्रूव कर दिया है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ ने भी अभी इसको अप्रूव कर दिया है, तो सेकंड नहीं है, फर्स्ट है, तो इसका आंसर क्या आ गया, ए, ठीक है। ट्रूनेट, और ये ट्रूनेट जो है हमारे कोविड को डिटेक्ट करने में भी हमारी हेल्प करती है, ठीक है। मेनली ये क्या है, Truenat small chip based portable battery operated R T P C R device, मान लो इसको R T P C R device है, ठीक है। ये क्या करती है, मेनली डी एन ए के जीन्स को चेक करती है। मेनली ये क्या करती है, जीन्स को, अ, देखती है, एंटीजन के जो जीन्स प्रेजेंट होते हैं उनको डिटेक्ट करती है। लेकिन कोविड क्या है, कोविड एक क्या है, आर एन ए वायरस है। तो आर एन ए को डी एन ए के जीन्स चेक करने के लिए पहले आर एन ए को डी एन ए में चेंज करना पड़ेगा, तो इसी में R T P C R device भी है। पहले इस, अ, इसका आर टी पी सी आर होता है, then ये इस जीन्स में, अ, जीन्स इसके कैलकुलेट होते हैं, ठीक है। तो ये हो गई हमारी ट्रूनेट टेक्नोलॉजी के बारे में सारी चीज़ें। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 52 पे। क्वेश्चन नंबर 52 क्या बोलता है, mucormycosis is a rare infectious disease is caused by which of the following micro organisms. ये क्वेश्चन भी हमारे करंट अफेयर्स में पहले हो चुके हैं। तो जो म्यूकरमाइकोसिस, म्यूकरमाइकोसिस है वो क्या है, एक फंगस है, ठीक है। और, अ, म्यूकरमाइकोसिस क्या है, एक टाइप की फंगस है। इसी को, अ, मतलब अभी कौन सी डिजीज चल रही है, कोविड के कारण एक डिजीज चल रही है, साइड इफेक्ट्स जिसमें हो रहे हैं, उसको बोलते हैं ब्लैक फंगस। क्या बोलते हैं उसको, ब्लैक फंगस डिजीज जो बोलते हैं ना, वही, वही है ये, ठीक है। मेनली उन पीपल्स को अफेक्ट करती है जिनको कोई हेल्थ प्रॉब्लम है या फिर वो दवाई ले रहे हैं, उनकी बॉडी जो जर्म से फाइट करने की है वो कम है, केवल ये उन्हीं लोगों को हो रही है, ठीक है। और मेनली क्या, मेनली ये इसके जो ये फंग ये स्पोर्स होते हैं मेनली, इस फंगस के क्या होते हैं, मेनली स्पोर्स होते हैं और ये इन्वायरमेंट में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इन्वायरमेंट में प्रेजेंट होते हैं। अगर ये इन्वायरमेंट में प्रेजेंट है तो हम सांस के साथ इनको ले सकते हैं, ठीक है। तो वही है, इनको प्रिवेंट करना तो मुश्किल ही है ना, इसकी कोई अभी दवाई बनी है, ठीक है। तो लंग्स को और हमारे साइनसिस को ये सबसे ज़्यादा हार्म पहुंचाती है। कई वैसे भी माइक जो म्यूकर माइकोसिस है वो कई टाइप की होती है, जैसे कुछ होती है राइनो सेरिब्रल, राइनो सेरिब्रल, राइनो सेरिब्रल क्या है जो कि साइनसिस और ब्रेन में होती है। कोई एक है पल्मोनरी जो कि हमारे लंग्स में होती है, एक होती है हमारी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, एक हमारी क्यूटेनस जो कि स्किन पे हो जाती है, और एक होती है डाइसेमिनेटेड, मतलब डिसेमिनेटेड मेनेटेड, तो ये होती है ब्लड में, ठीक है। तो ये हमारे ब्लड में हो जाती है। और ये याद रखना, ये जो म्यूकर माइकोसिस है अभी इसके स्प्रेड के कोई भी वो नहीं देखे गए हैं कि to people to people spread करती है या फिर ये एनिमल से पीपल में स्प्रेड करती है, ऐसा कुछ नहीं है। आ, कई बार क्या होता है एक्सट्रीम केसेस में तो इसमें आँख में सबसे ज़्यादा मेनली अभी देखी गई थी और वहाँ का पार्ट कट ही करना पड़ता है अगर किसी को ब्लैक फंगस या म्यूकर माइकोसिस हो जाता है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री पे, अल्फा फोल्ड क्या है, ठीक है। हमें पूछा है कि अल्फा फोल्ड क्या है, अभी जो न्यूज़ में चल रहा है। तो अल्फा फोल्ड क्या साइबर सिक्योरिटी है, आर्कियोलॉजी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है या नैनो टेक्नोलॉजी है। तो जो अल्फा फोल्ड है वो क्या है, अल्फा फोल्ड क्या है, वो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, एक प्रोग्राम है, ये एक प्रोग्राम है जो कि गूगल, गूगल के, गूगल के डीप माइंड, गूगल के जो डीप माइंड है उसने ये वो किया है, डेवलप किसके द्वारा किया गया है, ये गूगल के डीप माइंड के द्वारा डेवलप किया गया। और मेनली ये है किसके लिए, ये है कि प्रोटीन में जो फोल्ड्स होते हैं ना वो कैसे बनते हैं, ठीक है, प्रोटीन में जो फोल्ड्स होते हैं वो कैसे बनते हैं, इसका ये जो था वो मेन था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये अल्फा फोल्ड में वही बताने की कोशिश की जा रही थी, ठीक है। मेनली जो प्रोटीन की फोल्डिंग है, इसको बोलते हैं प्रोटीन फोल्डिंग प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए था ये, ठीक है। मेन चीज़ क्या है कि सबसे पहले प्रोटीन फोल्डिंग क्या होती है, प्रोटीन फोल्डिंग होती है कि एक मतलब एक टाइप की फिजिकल, मेनली क्या होता है जो प्रोटीन्स होते हैं आप सभी को पता होगा वो अमीनो एसिड से बने होते हैं। तो ये जो अमीनो एसिड की जो सीक्वेंस है, जो अमीनो एसिड की सीक्वेंस है, ये कैसे थ्री डी स्ट्रक्चर बना देती है प्रोटीन का, ये मेनली प्रिडिक्शन करने के लिए ये, ये इसी का मेनली बताया है इन्होंने, ठीक है। मेनली प्रिडिक्ट यही करती है और ये जो थ्री डी स्ट्रक्चर होता है यही फंक्शन कर पाता है। अगर ये अमीनो एसिड की सीक्वेंस में ये अगर ये स्ट्रक्चर बनने में कोई वो हो जाए, डिस्क्रिपेंसी हो जाए, तो ये काम भी नहीं कर पाएंगे, तो ये प्रोटीन्स काम भी नहीं कर पाएंगे। मेन प्रॉब्लम यही है कि प्रोटीन फोल्डिंग प्रॉब्लम बोलते हैं इसको, ठीक है। तो एक इंटरनेशनल लेवल पे एक होता है C A S P. C A S P क्या है, critical assessment for protein structure prediction, ठीक है, protein structure prediction, critical assessment for structure of protein prediction, ठीक है, ये है मेन। तो ये एक टाइप का कंपटीशन है। मेन मान लो कि ये ओलंपिक्स है किसका, मोलिकुलर मॉडलर्स का, क्या है ओलंपिक्स, of molecular models, ठीक है। कब लॉन्च हुआ था? 1994 में लॉन्च हुआ था। और इन्होंने ये मेनली प्रोटीन के स्ट्रक्चर को ही डिटेक्ट कर रहे हैं कि कैसे कैसे प्रोटीन बनता है। मेनली प्रोटीन का ही इनका मेन टारगेट है। साइंटिफिक कम्युनिटी को उनके बेस्ट प्रोटीन स्ट्रक्चर प्रेडिक्शन करवाते हैं। क्या करते हैं, आपको एक अमीनो एसिड की सीक्वेंस दे दी, ठीक है, और इधर थ्री डी स्ट्रक्चर दे दिया, तो आपको बताना है कि ये थ्री डी स्ट्रक्चर यहाँ से यहाँ कैसे बना, या फिर इस अमीनो एसिड सीक्वेंस से ये वाला प्रोटीन कैसे बनेगा, इस टाइप का कुछ है। तो अभी जो है 2018 में अल्फा फोल्ड ने जीता था और टू थाउजेंड अभी ट्वेंटी में भी अल्फा फोल्ड ने ये कंपटीशन जीता है, ठीक है। तो इसीलिए अल्फा फोल्ड जो है ये न्यूज़ में है। अल्फा फोल्ड एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक प्रोग्राम है जो डेवलप किया है डीप माइंड ने, गूगल के डीप माइंड ने, और इन्होंने बताया कि how protein sequence is change into three D structure of protein, ठीक है। तो बस यही है इसमें। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। क्वेश्चन नंबर 54 क्या है? आर्टिफिशियल सन के बारे में हमें बताना है, ठीक है। आर्टिफिशियल सन के बारे में हमें बताना है। पहला है it is based on the nuclear fusion technology, ये जो है न्यूक्लियर फ्यूजन टेक्नोलॉजी पे बेस है। और सेकंड है India and France are carrying out project on artificial sun as joint collaboration. जो, अ, इंडिया और फ्रांस है वो जॉइंट कोलैबोरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो आर्टिफिशियल जो सन है सबसे पहले, अ, यस वो न्यूक्लियर फ्यूजन टेक्नोलॉजी पे बेस है, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन टेक्नोलॉजी पे बेस है। आर्टिफिशियल सन का एक जॉइंट कोलैबोरेशन है, उस वो जो है इंडिया एंड फ्रांस मिलके कर रहे हैं, ऐसी, ऐसी बात नहीं है उसको इंडिया एंड फ्रांस मिलके नहीं कर रहे हैं, उसको मिलके कौन कौन कर रहा है, उसको 35 नेशंस कोलैबोरेट कर रहे हैं उसमें। कितने? 35 नेशन कोलैबोरेट कर रहे हैं उसमें। और उस प्रोजेक्ट का नाम है I T E R, international thermonuclear experimental reactor, international thermonuclear experimental reactor. 35 nation इसमें कोलैबोरेट कर रहे हैं। कब स्टार्ट हुआ था? 1985 में ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है, 1985 में स्टार्ट हुआ था। मेनली है कि आपको, अ, फ्रांस में लोकेटेड है ये प्रोजेक्ट, मेनली कहाँ पे है लोकेटेड? फ्रांस में लोकेटेड है। और मेन इसका टारगेट क्या है? इसका जो मेन टारगेट है वो है build world largest tokamak, world largest tokamak. आपको वर्ल्ड का लार्जेस्ट टोकामाक बनाना है। टोकामाक मतलब आर्टिफिशियल सन बनाना है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट, ठीक है। और इसके कौन कौन पार्ट है? बहुत सारे कंट्रीज पार्ट है, जैसे कि बताया इंडिया, यस इंडिया इसका पार्ट है, रशिया भी इसका पार्ट है, फ्रांस में तो एरा फ्रांस तो पार्ट है ही, साउथ कोरिया इसका पार्ट है, उसके बाद यूएस, चाइना और ईयू, ये सारे ही इसके पार्ट हैं, ठीक है। 35 नेशंस का ये कोलैबोरेशन है, ठीक है। तो ये तो नहीं है कि, अ, जॉइंट कोलैबोरेशन में हम दोनों ही जॉइंट कोलैबोरेशन में कोई नहीं कर रहे, 35 नेशन का कोलैबोरेशन है उसमें तो हम टेक पार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा आंसर कि इसका जो आंसर आ गया वो हो गया हमारा ए, ठीक है। अब है कि कोई और भी क्या बना रहे हैं, कोई इंडिविजुअल कंट्री भी बना रहे हैं। यस, चाइना में भी आर्टिफिशियल सन बनाने की प्रोसेस चल रही है और चाइना में जो बन रहा है उस प्रोजेक्ट को बोल रहे हैं E A S T, experimental advance, uh, super conducting tokamak.
क्या है? एक्सपेरिमेंटल एडवांस सुपर कंडक्टिंग टोकामाक, ये है चाइना का। और एक साउथ कोरिया ने भी अभी वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया था 20 सेकंड से, अ, 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस टे-, अ, टेम्परेचर को रखने के लिए, तो उसका नाम था के स्टार, उसका नाम था के स्टार। ये था किसका? साउथ कोरिया का प्रोजेक्ट। और चाइना का है ईस्ट, ठीक है। और एक, एक चाइना का एक और प्रोजेक्ट है H L two M tokamak reactor, ठीक है। ये चाइना का लार्जेस्ट और most advance nuclear fusion device है, ये भी अभी न्यूज़ में चल रहा था, ठीक है। तो दो चाइना के मैं बता दी टोकामाक रिएक्टर, एक साउथ कोरिया का बता दिया और एक आई टी ई आर बता दिया कि ये जो आई टी ई आर है इसमें 35 नेशन कोलैबोरेट कर रहे हैं, ठीक है। तो, अ, आर्टिफिशियल सन के बारे में हमारी चीज़ें हो जाती हैं। आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 55 पे। क्वेश्चन नंबर 55 क्या बोल रहा है? अभी बोला आई टी ई आर के बारे में हमें बताना है। India is a part of project, yes India is a part of project. It aims to build fission reactor for power. देखो फिजन नहीं यहाँ पे मेन चीज़ है, यहाँ पे जो प्रोसेस यूज होती है वो होती है फ्यूजन, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट हो गई रॉन्ग, अभी बताया था, और सारी प्रॉपर्टीज ऊपर से देख लेना, तो आंसर आ गया इसका ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। क्वेश्चन नंबर 56 क्या है? The famous Indian mathematician Srinivasan Ramanujan contributed in the following areas. किस किस एरिया में उन्होंने, अ, वो किया है? तो देखो रामानुजन के बारे में क्वेश्चन क्यों, उम, आया? क्योंकि एक नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जाता है। कौन सा आ जाता है? नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जाता है। कब? 22 दिसंबर को, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस दिन मिस्टर जो ये, अ, मैथमेटिशियन थे श्रीनिवास रामानुजन, उनका बर्थडे आता है 22 दिसंबर को, ठीक है। कब से मनाया जा रहा है? सिंस 2012, ठीक है, 2012 से ये मनाया जा रहा है। क्यों? ताकि लोगों में अवेयरनेस आए मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है, और ह्यूमैनिटी उससे डेवलप कर सके। बहुत सारी जगह इनके वो हैं, सिग्नल प्रोसेसिंग में भी इनकी एप्लीकेशन है, ब्लैक होल फिजिक्स में भी, गेम थ्योरी में भी, तीनों जगह इनकी एप्लीकेशन हैं, ठीक है, रामानुजन के मैथमेटिक्स के। और एक चीज़ याद रखना, 729 जो है ना, एक इसको रामानुजन नंबर भी बोला जाता है, रामानुजन नंबर भी बोला जाता है 729 को। 729 को रामानुजन नंबर क्यों बोला जाता है? क्योंकि रामानुजन ने बताया था कि ये जो है ये एक स्मॉलेस्ट नंबर है जो दो डिफरेंट क्यूब्स, दो नंबर के डिफरेंट क्यूब्स के नंबर को जोड़ के बनता है, ठीक है। पहला सबसे छोटा नंबर है जो डे-, दो नम-, दो अलग-अलग नंबर के अगर हम क्यूब कर दें तो उनको जोड़ के मिलता है। जैसे कि, जैसे कि 10 का क्यूब करो और 9 का क्यूब करो, दोनों को जोड़ दो तो उससे क्या बन जाएगा? 729 बन जाएगा। और अगर आप ऐसे ही 12 का क्यूब करोगे और 1 का क्यूब करोगे तो क्या बन जाएगा? 729 बन जाएगा। तो ये उन्होंने बताया था कि स्मॉलेस्ट नंबर है, अगर इसमें अगर ये दो नम-, दो अलग-अलग नंबर के अगर हम क्यूब्स करते हैं तो उनको जोड़ के बनता है, तो ये है, ठीक है। तो इसको रामानुजन नंबर भी बोलते हैं। बस थोड़ा सा यही था जानने के लिए। अम्म, हम्म, चलो ये हो जाता है हमारा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। क्या बोल रखा है? ISRO's master control facility is located at Hassan. जब इसरो के हेडक्वार्टर सिवानी है तो वहाँ पे मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी कहाँ से आएगी? तो कहाँ पे मेनली इसकी मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी केरला में नहीं है, कहाँ पे? कर्नाटका में, ठीक है। कहाँ पे है? कर्नाटका में। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो होगी रॉन्ग। सेकंड है India's communication satellite C M S zero one was launched by P S L V C fifty. इतना ज़्यादा अभी न्यूज़ में चल रहा था तो ये तो आपको पता ही होगा कि ये स्टेटमेंट सही है कि जो हमारा कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, फोर्टी सेकंड कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जो हमारा ये सी एम एस जीरो वन, ये कहाँ कब लॉन्च हुआ है? अभी लॉन्च हुआ है।
किसने लॉन्च किया? इसी ने लॉन्च किया है, ठीक है। और आ, क्या बोलते हैं, इसी ने लॉन्च किया है। और मेनली इसमें कौन सी रेंज यूज़ होती है, फ्रीक्वेंसी की कौन सी रेंज यूज़ होती है, ठीक है, तो mainly four to eight giga hertz इसमें फ्रीक्वेंसी यूज़ होती है, ठीक है। और माइक्रोवेव रेंज होती है इसकी, माइक्रोवेव रेंज है। और क्या है, मेनली किस किस को कवर करेगा ये? मेनली कवर करेगा इंडियन मेनलैंड को और अंडमान, अंडमान एंड निकोबार को और लक्षद्वीप आइलैंड को, ठीक है। इन सबको ये वो डिटेक्ट करेगा। इसकी लाइफ कितनी है? मोर देन सेवन ईयर्स, ठीक है, सात साल से ज़्यादा रहेगा। किसको रिप्लेस कर रहा है? एक जी सेट ट्वेल्व है हमारा, जी सेट ट्वेल्व है, उसको हमारा रिप्लेस कर रहा है। ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जो tele education, tele medicine, village resource data उसमें हेल्प करता है हमारी, ठीक है। अभी नेक्स्ट लॉन्च कौन सा, देखो तो इसका आंसर क्या हो गया? बी, ठीक है, इसका आंसर हो गया बी। एक और है कि हमारा ये जो है एक ये हो गया P S L V C fifty one, P S L V C fifty one, ये देखो P S L V C fifty था, सी फिफ्टी पहले वाला है, इसने लॉन्च कर दिया कम्युनिकेशन सैटेलाइट ये वाला। पी एस एल वी एक सी फिफ्टी वन एक नेक्स्ट लॉन्च होने वाला है हमारा, वो कौन कौन से मिशन लॉन्च करेगा याद रखना, वो करेगा आनंद, सतीश सेट और यूनिसेट, ये तीनों को वो लॉन्च करेगा, ठीक है। यही इसका मेन है कि ये इन तीनों को लॉन्च करेगा। नेक्स्ट जो है वो P S L V C fifty one होने वाला है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो गया वो भी हमारा क्या हो गया, डी, सारी आंसर सही है, ठीक है। तो आंसर हो गया हमारा डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन हमें क्या बोलते हैं? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है विजया विठला टेम्पल के बारे में बताना है। विजया विठला टेम्पल सबसे पहले it is in Hampi near the banks of Tungabhadra river, ठीक है। सेकंड है it was built during the reign of king Devaraya second. And third है the temple was build in Nagara style. जो टेम्पल है वो किस स्टाइल में बना हुआ है? नगारा स्टाइल में बना हुआ है। तो एक चीज़ देखो, अगर विठला टेम्पल हम्पी में है तो सबसे पहली बात वो नगाड़ा स्टाइल में नहीं बनेगा, क्योंकि Nagara style mainly northern India में होता है। एन एन से याद रखो, नगाड़ा स्टाइल नॉर्दर्न इंडिया में होता है। अगर नॉर्दर्न इंडिया में होता है तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि हम्पी कहाँ पे है? कर्नाटका में, और कर्नाटका कहाँ पे है? साउदर्न इंडिया में है। तो वहाँ पे कौन सा स्टाइल यूज होगा? Dravida style of architecture use होगा, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट तो हमारी होगी रॉन्ग। इसका मतलब फर्स्ट तो सही है ही, बस सेकंड ही देखनी है, ठीक है। तो देखो फर्स्ट है it was build during the reign of king Devaraya second. ये जो थी ये किंग देवराय सेकंड के टाइम पे बना था, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जो ये बना था ये किंग देवराय सेकंड के टाइम पे बना था। और जो हम्पी के बारे में बोल रखा, हम्पी के बारे में बोल रखा है कि जो विजय विठला टेम्पल है वो हम्पी में है, बिल्कुल ये तुंगभद्रा रिवर पे हम्पी में ही है, ठीक है। ठीक है। और मेनली जो ये विजय विठला टेम्पल है ये किसको वो है डेडिकेटेड है? लॉर्ड विठला को। किसको? लॉर्ड विठला को। और ये लॉर्ड विठला कौन थे? ये इनकारनेशन थे किसके? विष्णु के। इनकारनेशन थे किसके? लॉर्ड विष्णु के। इनकारनेशन थे किसके? लॉर्ड विष्णु के इनकारनेशन थे। तो इनकी पूजा यहाँ पे होती है विजय विठला टेम्पल में, ठीक है।
और अगर आप देखो कि जो ये विजयनगर है ये किसने फाउंड किया था अंपायर, मेनली क्या थे ये विजयनगर अंपायर के ही तो किंग्स थे ये जितने भी थे ये जिन्होंने ये मतलब मेन हम्पी में बनाया। तो विजयनगर जो अंपायर है वो किसने फाउंड किया था? हरिहर एंड बुक्का ने। हरिहर एंड बुक्का ने कब? 1336 में, ठीक है, हरिहर एंड बुक्का ने किया था। और हरिहर एंड बुक्का ये कौन सी डायनेस्टी के थे? संगमा डायनेस्टी के थे। कौन सी डायनेस्टी के थे? संगमा डायनेस्टी के रूलर्स थे। और, और क्या था? और तो जो ये ये जो हम्पी है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आता है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आता है, ठीक है। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओपन एयर म्यूजियम भी इसको बोला जाता है, ठीक है। इसके अलावा देखो ये तो हो गया हमारा कि हम्पी में क्या है, विजय विठला टेम्पल है हमारा हम्पी में। क्या हम्पी में और भी कोई टेम्पल्स वगैरह हैं? यस, हम्पी, हम्पी में और भी हैं। देखो जैसे कि उसको बोलते हैं हम्पी चेरोइट, हम्पी चेरोइट, एक हम्पी चेरोइट है हम्पी में। हम्पी चेरोइट क्या है? तीन स्टोन चेरोइट है। ये क्या है? मेनली स्टोन चेरोइट है और इंडिया में ऐसे तीन ही स्टोन चेरोइट है, ठीक है। ये क्या है? एक स्टोन चेरोइट है और, और दो स्टोन चेरोइट कहाँ है? टोटल तीन स्टोन चेरोइट है इंडिया में। और दो कहाँ पे हैं? एक तो है कोणार्क में, एक तो है कोणार्क में और उड़ीसा में, और एक है महाबलीपुरम में, महाबलीपुरम में। ये कहाँ पे? तमिलनाडु में। यहाँ दो ही, तीन ही स्टोन चेरोइट हैं, जिसमें से फेमस एक हम्पी में भी है, ठीक है। ये हम्पी वाला चेरोइट कब बना था? सिक्सटीन सेंचुरी में बना था। किसने बनाया था? कृष्णदेव राय ने। कृष्णदेव राय सबसे फेमस किंग था विजयनगर एम्पायर का, कृष्णदेव राय ने बनाया था इसको। और कौन सी डायनेस्टी से? तुलुवा डायनेस्टी से थे, तुलुवा डायनेस्टी से थे। और इनकी जो श्राइन है वो किसको डेडिकेट है? इसकी जो श्राइन है वो डेडिकेट है लॉर्ड गरुड़ा को। लॉर्ड गरुड़ा क्या थे? मेन व्हीकल है लॉर्ड विष्णु के, ठीक है। तो ये भी उनके, उनका वही है, ठीक है। क्या कोई फेमस बैटल हुआ है हम्पी में? यस, यहाँ पे एक फेमस बैटल भी हुआ है जिसको बोलते हैं battle of Talikota. Battle of Talikota जाके देखना, ठीक है। बैटल ऑफ टेलिकोटा 1565 में हुआ था, ठीक है, 1565 में हुआ था। किसके बीच में? विजयनगर एम्पायर के जो किंग हैं उनके बीच में, और जो मुस्लिम किंग थे साउदर्न इंडिया के उनके बीच में। चार मुस्लिम किंग, जैसे कि जो बीजापुर का था, बिदर के थे और अहमदनगर के थे और गोलकोंडा, इन चार जगह के रूलर्स और विजयनगर एम्पायर के किंग के बीच में ये हुआ था युद्ध, बैटल ऑफ टेलिकोटा। तो हम्पी के बारे में आपने सारी चीज़ें देख ली हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। क्वेश्चन नंबर 60 क्या? Khayyam is paper made tradition of West Bengal. एक बार खय्यम पहले भी आ चुका है। खय्यम एक पेपर में भी, इस पेपर माचे ट्रेडिशन है, लेकिन कहाँ की है ये? कहाँ की है ये? कश्मीर की है। कहाँ की है? कश्मीर की है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाती है रॉन्ग। सेकंड है Khayyam is protected under G I of goods registration and protection act 1999। बिल्कुल, ये जो खय्यम है ये इसके अंडर भी प्रोटेक्टेड है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर हो गया बी, ठीक है, ये तो आ गया। और यहाँ पे कश्मीर में भी इसको कौन लेके आया था? कश्मीर में भी एक मुस्लिम सेंट इसको लेके आए थे। कौन? मुस्लिम सेंट इसको लेके आए थे, जिनका नाम क्या था? मीर सैयद अली, मीर सैयद अली हमादुई, हमादुई, सैयद अली हमादुई पर्शिया से इसको लेके आए थे। किससे लेके आए थे? पर्शिया, फ्रॉम पर्शिया, ठीक है। तो यही है, ये इसको लेके आए थे इस टेक्निक को, खय्यम को, ठीक है। खय्यम कहाँ की है? कश्मीर की है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पे। क्वेश्चन नंबर 61 विजयनगर के बारे में बताना है। It was founded by Harihar and Bukka. अभी बताया थोड़ी देर पहले हरिहर एंड बुक्का ने इसको फाउंड किया था, बिल्कुल, और 1336 में किया था। कौन सी डायनेस्टी के थे ये? तुल, कौन सी डायनेस्टी के थे? संगमा डायनेस्टी के थे। कौन सी डायनेस्टी के थे? संगमा डायनेस्टी के थे ये, ठीक है। सेकंड है Krishna, Krishna Dev Raya was the ruler of Tuluva dynasty. अभी थोड़ी देर पहले बताया कृष्णदेव राय ने क्या बनाया था? हम्पी चैरोइट बनाया था। क्या बनाया था? हम्पी चैरोइट बनाया था। थर्ड है Hampi was capital city of Vijayanagar empire. बिल्कुल विजयनगर अंपायर की जो कैपिटल सिटी थी वो क्या थी? हम्पी थी। तो तीनों स्टेटमेंट सही है। आंसर क्या आ गया हमारा? डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पे। अब्दुल रहीम खाने खाना के बारे में स्टेटमेंट बतानी है। अब्दुल रहीम खाने खाना। सेकंड है, फर्स्ट है he was one of the Akbar's Navratna and military leader. बिल्कुल अकबर के नवरत्न में था। सेकंड है he translated Baburnama in Chagatai Turkic. देखो बाबरनामा किसने लिखा था? खुद बाबर ने लिखा था, ठीक है। और किसमें लिखा था? टर्की में लिखा था। तो सेकंड स्टेटमेंट होगी रॉन्ग, सेकंड स्टेटमेंट होगी रॉन्ग, ठीक है। तो फर्स्ट सही है, सेकंड रॉन्ग है। थर्ड है he was the son of Bairam Khan. Yes, जो बैरम खां थे ये उनका बेटा था, ये भी बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 63 पे। 63 क्या बोलता है? सुभाष चंद्र बोस के बारे में हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही है गलत है। फर्स्ट है he was the person to call Mahatma Gandhi as father of nation. Yes, ये फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने महात्मा गांधी को क्या बोला था? Father of the nation. Second है with his support Jawaharlal Nehru passed the resolution of Purna Swaraj in 1929। बिल्कुल इन्हीं के साथ मिलकर पूर्ण स्वराज का रिजोल्यूशन इन्होंने पास किया था। थर्ड है he establish national planning committee to ensure equal distribution of wealth among diverse section. बिल्कुल इन्होंने नेशनल प्लानिंग कमेटी की भी वो की थी, एस्टेब्लिशमेंट की थी, ठीक है। और इन्होंने कांग्रेस को कब ज्वाइन किया था? कांग्रेस को कब ज्वाइन किया था? याद रखना 1927 में इन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन किया था। ज्वाइंट इंडियन नेशनल कांग्रेस कब? 1927 में। और 1929 में पूर्ण स्वराज के लिए इन्होंने वो भी कर दिया। और एक 1938 में ये, अ, मतलब कांग्रेस के प्रेसिडेंट चुने गए थे सबसे पहले, हरिपुरा जब सेशन था, हरिपुरा जब सेशन था गुजरात में। और एक 1939 में दोबारा से ये इलेक्ट हुए त्रिपुरी सेशन के लिए, लेकिन इन्होंने वहाँ से रिजाइन कर दिया। और उसके बाद क्या बनाई इन्होंने? All India forward bloc, all India forward bloc इन्होंने बनाया, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने आ-, आज़ाद हिंद फौज को भी ज्वाइन कर लिया जो कैप्टन मोहन सिंह ने बनाई थी, ठीक है। तो ये है सुभाष चंद्र बोस के बारे में सारी स्टेटमेंट सही है। आंसर आ जाता है हमारा डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 64 पे। क्या बोला है? First the birth anniversary of Subhash Chandra Bose, इसको पराक्रम दिवस मनाया जाता है। बिल्कुल पराक्रम दिवस जो है उनके पे मनाया जाता है। सेकंड है the Indian National Army was originally founded by Captain Mohan Singh in Singapore. ये भी स्टेटमेंट सही है कि कैप्टन मोहन सिंह ने इसको फाउंड किया था, ठीक है। अ, थर्ड है the Indian National Army was formed with Indian soldiers of British army captured by Japanese. बिल्कुल उन्हीं से बनाई थी। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। तो जो इसका आंसर आ जाता है वो क्या आ जाता है? डी, ठीक है। आंसर क्या आ जाता है? डी। आ जाता है क्वेश्चन नंबर 65 पे।
Great Reset which was in news recently is an initiative by which of the following. Great Reset किसका इनिशिएटिव है? याद रखना जो ग्रेट रिसेट है वो किसका, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का इनिशिएटिव है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जो चेयरमैन थे, चेयरमैन हैं क्लोस स्कोबैब, स्कोवैब, ठीक है, क्लोस स्कोबैब, क्लोस स्कोवैब, ठीक है, ये जो है इन्होंने इसको स्टार्ट किया ग्रेट रीसेट। मेनली क्या प्रपोजल है कि हमें अपनी इकोनॉमी को रिबिल्ड करना है सस्टेनेबली, कोविड पेंडेमिक को फॉलो करते हुए। आफ्टर कोविड पेंडेमिक हमें जो है अपने क्या करना है, इकोनॉमी को, इकोनॉमी को रीबिल्ड करना है। इकोनॉमी को क्या करना है, हमें रीबिल्ड करना है, ठीक है, इकोनॉमी को रीबिल्ड करना है सस्टेनेबली, सस्टेनेबल तरीके से आफ्टर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को ध्यान रखते हुए। तो उसको बोला गया ग्रेट रीसेट, अपनी इकोनॉमी को ग्रेट तरीके से रीसेट करना है। तो ये किसने किया है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, इनका प्रपोजल है ये, ठीक है। तो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, अ, प्रीलिम्स में, ठीक है। तो ग्रेट रीसेट क्या है, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे। इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स के बारे में बताना है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में बताना है। फर्स्ट है the Central Information Commission has allowed revealing the name of donor of electoral bonds. नहीं तो उसका सारा पर्पज ही खत्म हो जाएगा अगर इलेक्टोरल बॉन्ड्स में अगर नाम बताने लग गए तो कोई फायदा ही नहीं रहेगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है कि नाम तो नहीं बता सकते, तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। सेकंड है the, uh, electoral bonds are bearer instruments in nature of promissory note. जो ये हैं ये बियरर इंस्ट्रूमेंट होते हैं बिल्कुल प्रोमिसरी नोट की फॉर्म में। Uh, क्या है, थर्ड है the electoral bonds can be encashed by all political parties और group through a bank with the authorised bank. ऐसा नहीं है, जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं वो सभी पार्टी नहीं, केवल और केवल रजिस्टर्ड पॉलिटिकल जो पार्टीज है ना, ऑल नहीं, यहाँ पे क्या आएगा, रजिस्टर्ड जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं केवल वही इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। किसमें लिखा गया है ये, सेक्शन 29 ऑफ आरपीए एक्ट 1951 में, ठीक है। उम, वो 1% से भी, और हाँ ऐसी पार्टीज जिनको, उम, जिसने 1% से तो ज़्यादा वोट, अ, जो पोल्स हैं वो सिक्योर किए हों जनरल इलेक्शन में, लोकसभा में या लेजिस्लेटिव असेंबली में, not less than 1% vote, not less than 1% votes, ऐसी पार्टी, ऐसी पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पे वो होएगी। तो थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया हमारा, फर्स्ट भी रॉन्ग हो गया, सेकंड सही है, तो इसका आंसर क्या आ गया, बी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 67 पे, जुडिशरी के बारे में बताना है हमें। जुडिशरी क्या क्या कर सकती है, ठीक है, हमारी जुडिशरी क्या क्या कर सकती है। फर्स्ट है judicial review. Yes, judicial review तो कर ही सकते हैं, आर्टिकल 13 में ऐसा बताया गया है, ठीक है, आर्टिकल 13, 137 में यही बताया गया है जुडिशियल रिव्यू के बारे में। सेकंड है डिस्प्यूट रिजोल्यूशन बिटवीन स्टेट्स और सेंटर एंड स्टेट्स। ये सेंटर ऑफ स्टेट के बीच में भी रिजोल्यूशन कर सकती है। कौन से आर्टिकल में बताया गया है ये? आर्टिकल 131 में बताया गया है। Upholding the law and enforcing fundamental right, yes article 32 में क्या बताया गया? यही तो बताया गया, अगर आपके फंडामेंटल राइट्स नहीं हो रहे हैं तो आप, अ, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जाके, अ, वो कर सकते हो, बिल्कुल इसके लिए भी है।
फोर्थ है स्ट्राइकिंग डाउन the laws और part of them which violate the constitutional principle. इसी को तो जुडिशियल रिव्यू बोलते हैं कि, अ, स्ट्राइक डाउन कर देंगे अगर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से वो लॉज नहीं होंगे, तो ये भी सही है। तो चारों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आ गया डी। तो जुडिशरी ये हर काम कर सकती है। एक जुडिशरी कंप्लीट जस्टिस करने के लिए भी वो कर सकती है, तो वो आता है आर्टिकल 142 में। किसमें आता है? आर्टिकल 142 में, कंप्लीट जस्टिस के लिए। किसके लिए? कंप्लीट जस्टिस के लिए ये आर्टिकल है। क्वेश्चन नंबर 68 पे आ जाते हैं। प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम। प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम क्या है? तो याद रखना ये क्या है, माइनॉरिटीज़ को डेवलप करने के लिए एक प्रोग्राम है। प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। क्या है ये? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। अ, 2000, अ, किसके अंडर है? मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के अंदर है। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के अंडर है। अ, याद रखना इसका पहले जो नाम था वो था, इसका जो पहले नाम था वो था multi sectoral development programme. Multi sectoral development programme जो कि 2008 और 9 में स्टार्ट की गई थी, लेकिन अभी इसको क्या किया गया, रीनेम किया गया प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम की फॉर्म में, ठीक है। हम्म, हम्म। इसकी फॉर्म में इसको डेवलप किया गया। मेनली क्या है डेवलप करना है, सोशियो इकोनॉमिक जो बेसिक एमिनिटीज़ है ना, जैसे कि स्कूल, कॉलेज, गर्ल्स हॉस्टल, ये सब खोलना है माइनॉरिटीज़ के लिए, ठीक है। तो और क्या है, अभी मा-, अभी माइनॉरिटी माइनॉरिटी चल रहा है, तो माइनॉरिटीज़ इंडिया में कितनी कम्युनिटीज़ हैं? 6 कम्युनिटीज़ जो हैं वो माइनॉरिटीज़ के अंदर आती हैं। सबसे लेटेस्ट है, अ, जैन्स, जो कि 2014 में ऐड हुए हैं। जैन्स हो गए, एक हो गए बुद्धिस्ट, सबसे पहले कौन थे? बुद्धिस्ट थे, मुस्लिम्स, पारसीज, क्रिश्चियंस और सिख्स, हो गए 6। Sikh, Christian, Parsis, Muslim, Buddhist, Jain, ये सारे क्या हमारी माइनॉरिटीज़ में आते हैं इंडिया की, ठीक है। ये छः, अ, हमारी माइनॉरिटीज़ में आते हैं। क्या और भी कोई स्कीम चल रही है माइनॉरिटी का? ये कई सारी स्कीम चल रही है, जैसे कि उस्ताद स्कीम है, ये माइनॉरिटीज़ के लिए चल रही है। उसके बाद नई रोशनी स्कीम है, ये माइनॉरिटीज़ के लिए चल रही है। नई मंजिल स्कीम है, ये भी माइनॉरिटीज़ के लिए है। एक बेगम हजरत महल गर्ल्स स्कॉलरशिप, ये भी उन्हीं के लिए। सीखो और कमाओ, सीखो और कमाओ, ये भी माइनॉरिटीज़ के लिए। तो ये सारी स्कीम किन के लिए? माइनॉरिटीज़ के लिए ही चल रही हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे। क्या बोलता है फाइनेंस कमीशन के बारे में हमें स्टेटमेंट बतानी है। क्या बोलता है फाइनेंस कमीशन के बारे में? फर्स्ट है it is constitutional mandated body that is at the centre of fiscal and cooperative federalism. बिल्कुल क्या है कोऑपरेटिव, बिल्कुल सही है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। किसमें आती है? क्योंकि आर्टिकल 280 में आती है ये, ठीक है। सेकंड है it evaluates the state of finances of union and state government and recommend the sharing of taxes between them. बिल्कुल इसको भी रिकमेंड करती है। थर्ड है it lays down the principles determining the distribution of taxes among the state. ये प्रिंसिपल सेट करती है कि कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है उनको। देखो एक होती है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, एक होता है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन। जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसमें इन्होंने बताया कि 41%, अभी कौन सा फाइनेंस कमीशन चल रहा है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है एन के सिंह के अंडर। उन्होंने बोला कि जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है वो कितना करना है फाइनेंसिस का, 41%। और हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए उन्होंने, अ, छः, छः इन्होंने वो किए हैं, इंडिकेटर्स किए हैं, जिसको मैंने बताया था I pad F T. I pad F T एक बार बता चुकी हूँ, इनकम, पॉपुलेशन और एग्रीकल्चर, और ये क्या है डी से डेमोग्राफी, और ये क्या है फॉरेस्ट, और ये क्या है टैक्स एफर्ट। तो इसका है ढाई परसेंट और इसका है फोर्टी फाइव परसेंट। तो ऐसे ये यहाँ से यहाँ इनका जो प्रोपोर्शन है वो बढ़ता घटता जाता है, ठीक है, इधर से इधर घटता जाता है इनका प्रोपोर्शन। तो ये मैंने आपको बताई थी ट्रिक याद करने की कि हॉरिजॉन्टल डिवोल्यूशन कैसे होता है। फर्स्ट फाइनेंस कमीशन कब बैठा था? 1951 में। फोर्थ स्टेटमेंट देख लेते हैं, इसकी जो रिकमेंडेशन होती है वो क्या होती है? बाइंडिंग होती है। नहीं, देखो इसकी रिकमेंडेशन होती है वो बाइंडिंग नहीं होती है, ठीक है, गवर्नमेंट उसको मान ही लेती है लेकिन ये बाइंडिंग नहीं होती है इसकी रिकमेंडेशन। तो फोर्थ स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, ठीक है, तो इससे हमारा आंसर आ गया, ठीक है, हम्म, हो गया ये। आ जाता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पे। Under which of the following scheme ICT Grand Challenge has been launched to create innovative, modular and cost-effective solution to develop a smart water supply measurement and monitoring system at village level? ICT Grand Challenge किसके अंडर है? ICT Grand Challenge किसके अंदर है? मिनिस्ट्री ऑफ जल, मतलब जल जीवन मिशन के अंडर है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति मिनिस्ट्री है, प्लस एक है ministry of electronics and technology ministry है, और बस यही दो मिनिस्ट्री के अंडर ये बन रहा है विलेज लेवल पे smart water supply management and monitoring के लिए। और दूसरी चीज़ क्या है, एक इसको जो वो कर रहा है ना इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी, वो है सी डैक। सी डैक इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है। ये क्या है, कहाँ पे है? बेंगलुरु में। कहाँ पे? बेंगलुरु में ही। बस यही है कि ये, और ये सेंटर है एडवांस कंप्यूटिंग के लिए भी, ठीक है। तो जल जीवन मिशन जो है ये मेनली है इसमें आईसीटी ग्रैंड चैलेंज में। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पे, आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स के बारे में बताना है। आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स के बारे में बताना है, क्या बोल रखा है? Consider the following statement regarding article three fifty six of constitution. First है the proclamation under article three fifty six automatically leads to dissolution of state legislative assembly in every instance. देखो एक्सट्रीम स्टेटमेंट रॉन्ग होती है, ठीक है ना, in every state, in every statement, sorry in every instance ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, हर इंस्टेंस में नहीं होता है। सेकंड है the president under article three fifty six has power to assume to himself और herself the power of high court. देखो हाई कोर्ट की पावर नहीं आती है उसके पास, किसकी पावर आती है? रूल्स बनाने की पावर आती है, हाई कोर्ट की नहीं आती जब प्रोक्लेमेशन वो होता है। तो ना फर्स्ट स्टेटमेंट सही है ना सेकंड है। थर्ड है the dissolution of assembly prior to approval of proclamation by both houses of parliament under article three fifty six shall be valid. नहीं, उससे पहले क्या होगी, जो आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स वो क्या होगा, इनवैलिड होगा। शैल भी क्या होगा, इनवैलिड। अगर आपने वोटिंग नहीं कराई उससे उसके पहले क्या होगा, वो इनवैलिड होगा आर्टिकल, वो ये था, ये जो भी आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स। तो थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो जाती है, तो थर्ड भी रॉन्ग होगी, तो आंसर क्या आ गया, डी, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे, गवर्नर के बारे में हमें बताना है, गवर्नर ऑफ स्टेट के बारे में। फर्स्ट है governor of a state does not have any discretionary power in exercise of his functions according to constitution of India. इसने बोला कोई पावर नहीं है गवर्नर के पास, ऐसा नहीं है, वही एक्सट्रीम स्टेटमेंट नहीं, डिस्क्रिशनरी पावर है, कौन सी पावर है, ये रही डिस्क्रिशनरी पावर। क्या, the governor of the state in case of hung assembly can use his discretion to allow a political party और combination of parties having maximum support to form the government. बिल्कुल ठीक है कि वो हंग असेंबली में क्या कर सकता है, मैक्सिमम किसी भी पार्टी को अलाउ कर सकता है अपनी सरकार बनाने के लिए जिसके पास मैक्सिमम सपोर्ट हो, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो इसकी क्या है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आ गया बी, ठीक है। और गवर्नर अपना डिस्क्रिप्शन किस आर्टिकल के अंडर दिखाता है, आर्टिकल 163 के अंडर, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। 73 क्या बोल रहा है, सरकारिया कमीशन के बारे में बताना है, ठीक है। सरकारिया कमीशन के बारे में बताना है कि उन, उनकी गवर्नर के बारे में क्या क्या रिकमेंडेशन थी, ये बताना है सरकारिया कमीशन के बारे में। तो फर्स्ट है, a person to be appointed as governor should be an eminent person in walk of life and should be a person outside state. बिल्कुल ये उन्होंने कहा था कि कोई एमिनेंट पर्सन होना चाहिए और स्टेट के आउटसाइड से होना चाहिए। सेकंड है, it is desirable that politician from the ruling party at the union is not appointed as governor of a state which is being run by some other party और कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टी। बिल्कुल ये भी डिजायरेबल होगा कि अगर पॉलिटिशियन जो है वो रूलिंग पार्टी से ना हो। थर्ड है, it if there is a single party having absolute majority in assembly the leader of party should automatically be asked to become chief minister. बिल्कुल। फोर्थ है, in case of hung assembly the governor shall call the leader of alliance of parties that was formed prior to the election और the largest single party staking a claim to form the government with the support of others including independents. ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो चारों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका आंसर क्या आ गया डी की सरकारिया कमीशन ने ये सारी रिकमेंडेशन दी थी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे, सेंट्रल वक्फ बोर्ड के बारे में बताना है, सेंट्रल वक्फ काउंसिल के बारे में बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो क्या, अच्छा ये ऐसे दे रखे हैं। <clears throat> पहला है सेंट्रल वक्फ वो oversees the functioning of state Waqf board to ensure their effective operation. बिल्कुल ये स्टेट वक्फ बोर्ड को भी, सेंट्रल जो वक्फ काउंसिल है वो स्टेट वक्फ बोर्ड्स को भी चेक करती है और क्या करती है, डायरेक्टिव इशू करती है स्टेट वक्फ बोर्ड को on financial performance, survey maintenance and revenue records, encroachment of Waqf property and annual report और ऑडिट रिपोर्ट, ठीक है। दूसरा क्या है, ये शहरी वक्फ संपत्ति विकास योजना जो है उसको भी इम्प्लीमेंट करती है, ठीक है। और क्या है फोर्थ क्या है, to implement educational and women welfare scheme for development. बिल्कुल ये भी है। तो सारे ही काम सेंट्रल वक्फ काउंसिल करती है, तो आंसर क्या आ गया इसका डी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे, पेरिस एग्रीमेंट के बारे में बताना है, ठीक है। पेरिस एग्रीमेंट के बारे में बताना है। First, the Paris agreement is a legally binding international treaty on climate change. ये जो है लीगली, बिल्कुल पेरिस जो एग्रीमेंट है वो क्या है, एक लीगली बाइंडिंग इंटरनेशनल ट्रीटी है क्लाइमेट चेंज पे। कब अडप्ट की गई थी? कोप 21 में। कहाँ पे हुआ था? पेरिस में। कौन से ईयर में? वन, टू थाउजेंड फिफ्टीन में। कितनी कंट्रीज हैं इसमें? 196 कंट्रीज इसका, इसमें भाग ले रही हैं। तो ये फोर्स में कब आया था? 2016 में। ये फोर्स 2015 में साइन के लिए हुआ, 2016 में ये फोर्स में हो गया। मेनली इसका गोल क्या है? 2 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को कम करना 21वीं सेंचुरी तक, ठीक है। सेकंड है, its goal is to limit the global warming to well below 1.5 degree Celsius, नहीं वेल बिलो 2 डिग्री सेल्सियस, अगर प्रीफरेबल होगा तो 1.5 डिग्री सेल्सियस कर देंगे compare to pre industrial level. तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, फर्स्ट सही है, तो आंसर क्या आ गया ए।
ठीक है। और अभी 2020 में, अ, क्या हुआ था ना, याद रखना 2020 में यूएसए ने इसको लेफ्ट कर दिया था। अभी जब यूएसए में नई सरकार आई तो 2021 में इसको फिर से ज्वाइन कर लिया गया, यूएसए ने इसको फिर से ज्वाइन कर लिया, ठीक है। अ, और मेनली तो यही है कि, अ, क्लाइमेट चेंज के लिए ग्रीन हाउस गैस एमिशन ताकि कम हो उसके लिए है। तो ग्रीन हाउस गैस को सबसे ज़्यादा कौन रिलीज़ करता है? सबसे ज़्यादा चाइना रिलीज़ करता है ग्रीन हाउस गैसेस को, उसके बाद यूएसए, उसके बाद ईयू और उसके बाद इंडिया, ठीक है। और याद रखना ये कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं करता डि-, अ, ये डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच में, no difference between developed and developing countries के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। और इसी की एक स्ट्रेटजी है 20 20 20। 20 20 20 क्या है? देखो एक 20 है एनर्जी एफिशिएंसी को आपको 20% रिड्यूस करना है, मतलब 20% इंक्रीज करना है एनर्जी एफिशिएंसी को, ठीक है। एक है कि आपको रिन्यूएबल एनर्जी के शेयर को 20% बढ़ाना है, रिन्यूएबल एनर्जी के शेयर को, और एक आपको ग्रीन हाउस गैस का एमिशन 20% कम करना है। ये स्ट्रेटजी किसके? पेरिस एग्रीमेंट की है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे। क्वेश्चन नंबर 76 क्या बोलता है? Consider the following statements regarding Kigali agreement, Kigali amendment. Kigali amendment के बारे में बताना है। First, it is an amendment to Montreal protocol which deals with eventually eradication of ozone depleting substances. देखो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके लिए बना था कि ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस वो ना हो 1987 में, ठीक है। कब बना था? 1987 में था, लेकिन, अ, फोर्स में कब आ गया था? 1989 में। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके लिए था कि ओजोन जो डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हैं उनके इरेडिकेशन के लिए था, ठीक है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड है it will enable gradual reduction in consumption and production of hydrofluorocarbon. ये जो है ये हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को कम करेगा, ये भी स्टेटमेंट सही है। देखो मेन बात क्या हुई थी ना, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में बोला गया कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या बोला गया कि हमें ओजोन डिप्लीटिंग जो सब्सटेंसेस है ना उनको कम करना है, और उसमें मेन कौन से आते हैं? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को हमें कम करना है क्योंकि ये क्या करते हैं, ओजोन को डिप्लीट करते हैं, ठीक है। तो हमें इनको हटाना है। तो बोला गया है कि तो अगर क्लोरोफ्लोरोकार्बन को हटाएंगे तो उसकी जगह हम का, क्या लाएंगे, तो उन्होंने बोला कि इसकी जगह हम हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यूज़ कर सकते हैं, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। उस टाइम पे तो ये हो गया डिसाइड कि ठीक है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को हम यूज़ कर सकते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में। लेकिन बाद में क्या पता चला कि जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है ना ये ओजोन तो डिप्लीट नहीं करते हैं, लेकिन क्या ये इनका ग्रीन हाउस, अ, इफेक्ट करने का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा है, ग्रीन हाउस इफेक्ट ये बहुत ज़्यादा क्रिएट करते हैं। तो फिर क्या हुआ, इसका मतलब उसने तो अलाउड कर दिया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ने, तो उसी में एक अमेंडमेंट किया गया किगाली अमेंडमेंट, ठीक है। किगाली अमेंडमेंट में क्या गया, क्या कहा गया कि हम जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है ना उनको भी, अ, वो करेंगे, इरेडिकेट करेंगे। क्यों? ग्रेजुअली उसको रिड्यूस करेंगे। ऐसा क्यों हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को? क्योंकि ये क्या करते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट को ज़्यादा करते हैं। अगर हमने एक प्रॉब्लम सॉल्व की तो इससे दूसरी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है। तो ये बात थी कि, अ, हमें ये वो करना था, अ, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, अ, रिड्यूस। अभी हमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन भी रिड्यूस करने हैं। तो अगर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन रिड्यूस करते हैं, देखो सबसे पहले क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिड्यूस किए, उसकी जगह आया हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। अगर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन नहीं तो इसकी जगह अब हम क्या यूज़ करेंगे, हाइड्रोफ्लोरोओल्फिन, हाइड्रोफ्लोरोओल्फिन, ठीक है। तो इसकी जगह ओल्फिन यूज़ होगा। इसका क्या है, इसका, अ, जीरो ओजोन डिप्लीटिंग पोटेंशियल भी जीरो है और ग्रीन हाउस गैस भी ये बहुत कम कोज करता है, एमिशन बहुत कम करवाता है, ठीक है।
लो टॉक्सिसिटी है और क्लाइमेट चेंज में भी कमी इफेक्ट करता है। तो अब हम क्या यूज़ कर रहे हैं, हाइड्रोफ्लोरो ओलिफिन का यूज़ करने की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट सही है और फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है, तो आंसर क्या आ गया इसका, सी, ठीक है, आंसर क्या आ गया, सी। अब देखो आप बोलोगे किगाली एग्रीमेंट कब आया, किगाली एग्रीमेंट आया 2016 में, ठीक है। फोर्स में कब हुआ, अभी 1 जनवरी 2019 से फोर्स में आया ये, ठीक है, इसीलिए न्यूज़ में ज़्यादा है। किगाली अमेंडमेंट कब से न्यूज़ में आया है, फोर्स में आया 2019 से फोर्स में आया है। क्या है, लीगली बाइंडिंग है, यस, किगाली अमेंडमेंट भी क्या है, लीगली बाइंडिंग है। पेरिस एग्रीमेंट भी था, ये भी लीगली बाइंडिंग है। और क्या है मेनली इसका जो वो है कि कॉमन प्लस डिफरेंशिएटेड वो है रिस्पॉन्सिबिलिटी करता है ये, मतलब क्या है, कंट्रीज़ को इसने डिवाइड कर रखा है, मतलब डेवलप्ड कंट्रीज़, डेवलपिंग कंट्रीज़ और मतलब तीन कंट्रीज़ में इनको डिवाइड कर रखा है, ऐसे तीन पार्ट्स बना रखे हैं, ठीक है। और क्या है इसका, अगर कोई, अगर ये जो किगाली अमेंडमेंट है इसका पीरियोडिकल रिव्यू कौन करेगा कि कौन सी कंट्री मान रही है कौन सी नहीं मान रही है, तो याद रखना टी ई ए पी एक वो है, क्या है, technology and energy assessment panel, technological and energy assessment panel जो है ये रिव्यू करेगा इसके इम्प्लीमेंटेशन को, ठीक है। और मेनली इसका गोल क्या है, किगाली अमेंडमेंट का गोल है एट्टी परसेंट तक हमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को रिड्यूस करना है, आ, कब तक, टू थाउजेंड फोर्टी सेवन तक, टू थाउजेंड फोर्टी सेवन तक हमें एट्टी परसेंट हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को वो करना है, ठीक है। और बेस लाइन देखो, इसमें बेस लाइन रखी गई है, डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए अलग बेस लाइन है, डेवलपिंग के लिए अलग है, और दो डेवलपिंग में भी दो बार कंट्रीज बांटी हुई हैं, ठीक है। तो यही है इसका मेन टारगेट, मैंने बता दिया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में बता दिया। आ, क्या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का इंडिया पार्ट है? यस, 1992 में ही मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का इंडिया पार्ट बन गया था, इंडिया इसका भी पार्ट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का। क्या किगाली अमेंडमेंट का भी पार्ट है? यस, अभी इंडिया ने रेटिफाई किया है किगाली अमेंडमेंट को भी, इसीलिए ये न्यूज़ में चल रहा है, ठीक है। इंडिया ने इसको भी रेटिफाई कर दिया है, ठीक है, तो दोनों को रेटिफाई कर दिया है, तो आंसर आ गया हमारा सी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पे। अभी बोला कि कॉमन प्लस डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका है, क्या है, ठीक है, उसके बारे में बताना है। फर्स्ट है, it states that all states are equally responsible for addressing the global environment destruction. देखो कॉमन प्लस डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी में ये बोला है कि आप सारे कम करोगे, किसको, एनवायरनमेंट जो डिस्ट्रक्शन हुआ है उसमें सारे हेल्प करोगे, लेकिन जो रिस्पॉन्सिबल हैं वो अलग अलग लोग हैं, मतलब रिस्पॉन्सिबल बेशक अलग है, रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग पे दी जाती है, लेकिन कम तो सबको करना है। तो all states are equally responsible नहीं है, इक्वली रिस्पॉन्सिबल नहीं बोलता, एड्रेस हमको साथ में करना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होगी wrong. Second, it was formalised in international law by Paris climate deal. देखो पेरिस क्लाइमेट डील में तो मैंने बताया डेवलप्ड और डेवलपिंग के बीच में कोई डिफरेंस नहीं रखा जाता है, तो ज़्यादा डिफरेंस किसमें, तो ये शुरू कहाँ से हुआ, तो ये जो शुरू हुआ ये हुआ हमारे United Nation framework convention for climate change में, जो कि जिसको अर्थ समिट भी बोलते हैं, 1992 में जो हुई थी, ठीक है, तो ये हुआ वहाँ पे फॉर्मलाइज, ठीक है।
बस तो सेकंड भी रॉन्ग हो गया, तो इसका आंसर आ गया डी, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। तो कॉमन पुलिस डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ से न्यूज़ में आया और ये इसका मतलब होता है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 78 पे, अल नीनो साउदर्न ऑसिलेशन के बारे में बताना है। La Nina is sometime refer to as cold phase of El Nino Southern Oscillation and El Nino as warm phase. बिल्कुल ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ला नीना को कोल्ड फेज बोलते हैं और अल नीनो को वार्म फेज बोलते हैं। The time cycle of this phenomena is 2 year constantly. कोई, कोई इरेगुलर होता है, टाइम की कोई फिक्सिंग नहीं होती कि ये इतने साल बाद हो गई, 5 से 7 साल बाद मेनली होता, 2 से 7 साल बाद मेनली होता है ये, लेकिन ऐसा नहीं है कि टाइपिकली होगा ही उस टाइम पे भी, ठीक है। तो second statement wrong, first statement सही है इसकी, ठीक है। और एक है तो इस देखो इसमें क्या मेनली ओशन की जो सरफेस का टेम्परेचर वो चेंज होता रहता है, तो एक ओशन के सरफेस के टेम्परेचर को चेंज, अ, चेक करने के लिए ओशन नीनो इंडेक्स यूज़ होता है, ओशन नीनो इंडेक्स यूज़ होता है, ठीक है, याद रखना। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पे, रोजबी वेव्स के बारे में बताना, oceanic Rossby waves. Unlike waves that break along the shore, the Rossby waves are huge undulating movement of ocean. बिल्कुल ये ह्यूज होती हैं, अनडुलेटिंग होती हैं और क्या होती है, स्लो मूविंग होती हैं, क्या होती है, स्लो मूविंग होती हैं। सेकंड है they contribute to high tides and coastal flooding in some regions of world. बिल्कुल ये हाई टाइड और कोस्टल फ्लडिंग कर देती हैं। और मेन क्या है, ये आप इनको, अ, ह्यूमन आई से डायरेक्टली डिटेक्ट नहीं कर सकते, undetectable by human eye, undetectable by human eye, undetectable by human eye है ये, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, आंसर आ गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एटी, 80 पे। क्वेश्चन नंबर 80 हमें क्या बोलता है, the shola forest are classified as south montane wet temperate forest. बिल्कुल south montane wet temperate forest इनको बोलते हैं। <coughs> सेकंड है shola forest are found in Kerala only. नहीं, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका इन सब में पाया जाता है। केरला में तो पाया जाता है, तमिलनाडु, कर्नाटका इन सब में भी हमारे शोला फॉरेस्ट पाए जाते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट होगी रॉन्ग, तो सेकंड स्टेटमेंट होगी रॉन्ग, इसका मतलब थर्ड सही है। Himalayan plants like rhododendron are found in shola forest, बिल्कुल ये यहाँ पे पाए जाते हैं। एक रोडोडेंड्रोन की खासियत ये होती है कि अगर आग लग जाए तो रोडोडेंड्रोन स्पीसीज बच जाती है और सारी खत्म हो जाती हैं, ठीक है। तो और फर्स्ट स्टेटमेंट देख ली सही है, तो आंसर क्या आ गया इसका हमारा, सी आंसर आ गया। यहाँ पे एवरग्रीन वेजिटेशन पाई जाती है, ठीक है, और एंडेमिक भी है, नीलगिरी ताहर जैसी वो भी यहाँ पे पाई जाती हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे, यारलुंग सांगपो के बारे में बताना है। यारलुंग सांगपो क्या है? It is upper stream of Brahmaputra river. Yes, Brahmaputra river की अपर स्ट्रीम तिब्बत वगैरह में इसको क्या बोलते हैं, Yarlung Tsangpo. It originate at Angsi glacier in western Tibet. Yes, ये वेस्टर्न तिब्बत में आंगसी ग्लेशियर से निकलती है, ये क्वेश्चन मैं करा भी चुकी हूँ। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा, सी, ठीक है। आसाम में पहुंचने पे इसको ब्रह्मपुत्रा कहा जाता है। और याद रखना, अ, इस पे तीन चार डैम, अ, वो चाइना बना रहा है। इस पे कौन कौन से डैम बना रहा है चाइना इस पे? डागू, एक तो डागू, एक है जिक्सू, एक है जांगमू और एक है जियाचा। ये सारे डैम क्या है वो बना रहा है, कहाँ पे? चाइना इस, इस पे ब्रह्मपुत्रा रिवर पे बना रहा है। याद रखना डागू, जिक्सू, जो-, जोंगमा और जायचा अगर आ जाए न्यूज़ में ये क्या है, तो ये डैम बना रहा है कौन? चाइना बना रहा है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे, क्या बोल रहा है? All coliform have faecal origin. जितने भी कोलीफॉर्म बैक्टीरिया होते हैं उनका फिकल ओरिजिन होता है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। कोलीफॉर्म बैक्टीरिया क्या होते हैं, हमारे स्टमक में होते हैं मेनली, हार्मलेस माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हमारे इंटेस्टाइन वगैरह में पाए जाते हैं, warm blooded, cold blooded animal सब में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये केवल और केवल फिकल ओरिजिन इनका नहीं होता है, मेनली डाइजेशन में हेल्प करते हैं कोलीफॉर्म बैक्टीरिया। सेकंड है the presence of faecal coliform bacteria in the aquatic environment clearly indicates the anthropogenic contamination. इसने बोला कि अगर पानी में फिकल कोलीफॉर्म बैक्टीरिया मिल गया, इसका मतलब ये कहाँ से आया है, एंथ्रोपोजेनिक, इंसानों का वो है। ऐसा नहीं है, एनिमल्स अगर पानी में गए होंगे उनका भी फिकल मैटर का वो वहाँ पे आ सकता है, तो ऐसा कोई वो नहीं है कि केवल और केवल एंथ्रोपोजेनिक एनिमल से भी हो सकता है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग हो जाती है, तो इसका आंसर क्या आ गया हमारा, डी, ठीक है। कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। तो कोलीफॉर्म बैक्टीरिया के बारे में पता चल गया, ये क्या है, हार्मलेस बैक्टीरिया है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारे इंटेस्टाइन में रहते हैं, हमारे क्या एनिमल्स की भी बहुत सारों के रहते हैं, और डाइजेशन में ये हमारे हेल्प करते हैं, ठीक है। क्या ये हमारी डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पे, साइट्स के अपेंडिक्स के बारे में बताना है। अपेंडिक्स 1 2 3, देखो 1 में क्या होंगे, जो सबसे ज़्यादा एक्सटिंक्ट होने वाली है वो वाली स्पीसीज होंगी, तो it includes the species with threatened with extinction, तो वो आती है अपेंडिक्स 1 में, ठीक है। तो अपेंडिक्स 2 में कौन सी आती हैं, वो स्पीसीज जिनको इतनी, जो इतनी ज़्यादा थ्रेटन नहीं है एक्सटिंक्शन के लिए, लेकिन उनका ट्रेड कंट्रोल करना जरूरी है, ठीक है। तो ये, ये स्टेटमेंट सही दे रखी है। और थर्ड क्या है, अपेंडिक्स थर्ड का ये है, इसमें ऐसी स्पीसीज हैं जो किसी एक कंट्री में वो हैं, ठीक है। तो ये दो गलत हो गए, थर्ड एंड फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो सेकंड स्टेटमेंट सही है। तो देख लो अपेंडिक्स साइट्स के अपेंडिक्स में कैसे डिवाइड किया जाता है। अपेंडिक्स 1 में जो एक्सटिंक्ट होने वाली वो स्पीसीज, दूसरे में प्रोटेक्टेड स्पीसीज, दूसरे में कौन सी जो थ्रेटन्ड हैं, जो थ्रेटन्ड नहीं है लेकिन उनका ट्रेड को कंट्रोल करना जरूरी है, और थर्ड ये वाला जो एक कंट्री में भी सेव है, ठीक है। तो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 84 पे। 84 क्या बोलता है, आकाश मिसाइल के बारे में बताना है। आकाश मिसाइल देखो याद रखना, आकाश मिसाइल आकाश में जाएगी, कहाँ से, धरती से, ठीक है। तो याद रखना ये एयर टू एयर नहीं है, ये सरफेस टू एयर है, ठीक है, सरफेस टू एयर मिसाइल है। फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग, अगर first statement wrong direct answer आ गया B. It has range of 1000 kilometre, नहीं इसकी जो रेंज है वो 25 किलोमीटर की है, और मेनली कितनी है, मीडियम रेंज है ये, ठीक है, मीडियम रेंज है। और मेनली क्या है ये first indigenously produced medium range ये है मिसाइल, ठीक है, इंडिजीनियसली प्रोड्यूस है ये। तो जो हमारी सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग होगी। थर्ड है Akash missile can be exported by India to other countries. अभी ये डिसाइड हुआ है कि इंडिया जो है वो इसको एक्सपोर्ट करेगा, तो येस इसको एक्सपोर्ट कर सकता है। तीसरी चीज़ क्या है कि इसकी जो स्पीड होगी ये टारगेट्स के साथ कितनी स्पीड पे एंगेज करेगी, 2.5 times more than speed of sound. इसको मैक भी बोलते हैं, स्पीड ऑफ साउंड को क्या बोलते हैं, मैक, 2.5 मैक्स से भी ज़्यादा इसकी स्पीड होगी, ठीक है। 90% किल प्रोबेबिलिटी है इसकी। मेनली क्या है, एक राज्य, एक इंडिजीनियसली डेवलप्ड रेडार है इंडिया का, उसको सपोर्ट करेगी, वो इसको सपोर्ट कर रहा है। कौन सा इंडिजीनियसली डेवलप्ड रेडार है एक, जिसका नाम है राजेंद्रा, राजेंद्रा वो इसको वो कर रहा है, क्या कर रहा है, इसको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। यूएस की जो पेट्रोएट मिसाइल है उससे भी ज़्यादा इसको एक्यूरेट माना जा रहा है, ठीक है। और ये किस प्रोग्राम के अंडर बनी है, याद रखना ये एक प्रोग्राम के अंडर बनी है जिसको बोलते हैं integrated guided missile development programme. ये मैं करवा चुकी हूँ, integrated guided missile development programme. इसमें क्या था, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इसको शुरू किया था मिसाइल टेक्नोलॉजी में सेल्फ सफिशिएंसी लाने के लिए। इसके अंडर पाँच टाइप की मिसाइल्स बन रही हैं जिसका नाम है पटना, P A T N A, ठीक है। पी से क्या है, पृथ्वी, पृथ्वी क्या है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है और शॉर्ट रेंज मिसाइल है। दूसरा है अग्नि, अग्नि भी एक बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। और टी की टी से क्या, त्रिशूल, त्रिशूल भी एक शॉर्ट रेंज मिसाइल है और सरफेस टू एयर है, ठीक है। त्रिशूल क्या है, सरफेस टू एयर है। और नाग, ये है नाग, नाग क्या third generation anti tank missile है नाग, ठीक है, ये है नाग। और ए, ए से क्या है, ए से आ जाता है आकाश, ए से क्या आ जाता है आकाश, ये आपने पढ़ी ली अभी, मीडियम रेंज है और सरफेस टू एयर है, इंडिजीनियसली बिल्ट है, ठीक है। तो ये पांच इसके अंडर बनाए जा रहे हैं, पटना के नाम से इसको याद रख लेना। इंटीग्रेटेड क्या है, integrated guided missile development programme के अंडर, ठीक है। तो ये भी हमारा क्वेश्चन हो जाता है। अभी देखो इसमें थोड़ा एक्सपोर्ट की बात चली तो एक्सपोर्ट के बारे में कुछ फैक्ट बता दूं। सिप्री के अकॉर्डिंग, सिप्री के अकॉर्डिंग इंडिया जो है वो ट्वेंटी थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है 2015 से 19 के बीच में। अगर हम देखे जाएँ तो 2015 से 19 के बीच में India twenty third largest arms exporter है। अगर केवल 2019 की बात करें तो नाइनटीन्थ सबसे लार्जेस्ट आर्म्स एक्सपोर्टर है इंडिया। आर्म्स एक्सपोर्टर की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये दो फैक्ट्स हैं इसके बारे में सिप्री ने बताया। ये आ जाते हैं 85 पे, क्या बोलता है, पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर। इससे पहले वाले अगर आपने क्वेश्चन किए होंगे तो उसी में शायद थर्ड फोर्थ क्वेश्चन था, ऐसे बताया था। सेंट्रल रजिस्ट्री है यहाँ पे, यहाँ पे सेंट्रल रजिस्ट्री, यहाँ पे ऐप प्रोवाइडर है, यहाँ पे पीडीओ है, यहाँ पे पीडीओए है, ठीक है। देख लेते हैं, they will provide public wifi through PDO, बिल्कुल पीडीओ के थ्रू प्रोवाइड करेंगे। सेकंड है licence will fee will be charge by the government of India for providing the public wifi network, नहीं, यहाँ पे लाइसेंस फी आपसे नहीं ली जाएगी, ठीक है। तो सेकंड रॉन्ग हो गया और फर्स्ट सही है, ठीक है। पब्लिक वो था ना पीएम वन स्कीम, पीएम वन स्कीम में ये करवाया था, ठीक है ना, जाके देखना कि क्या क्या करवाया हुआ है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 86 में, क्या बोलता है, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के बारे में बताना है। Under the scheme, the government will provide the entire employees and employer contribution towards the provident fund of all employee employed in all enterprises. इतना ज़्यादा एक्सट्रीम स्टेटमेंट बिल्कुल रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो अंटायर एम्प्लॉय नहीं, ओनली 12% तो एम्प्लॉय का और 12% ही एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन देगी टुवर्ड्स प्रोविडेंट फंड, सभी एम्प्लॉयज़ का नहीं जिनकी 15,000 से कम सैलरी है, ठीक है, जिनकी 15,000 से कम सैलरी है उनके लिए, ठीक है। और इस स्कीम को कौन इंप्लीमेंट कर रहा है, क्या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसको कर रही है? नहीं, कौन कौन सी मिनिस्ट्री कर रही है? Ministry of labour, ministry of labour and employment इसको कर रही है, ठीक है। बस तो यही है मेन, तो और तो कुछ नहीं है इसमें। हम्म, तो first statement wrong, second statement wrong, तो आंसर क्या आ गया डी, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पे, क्या बोलता है, There has been surplus production of sugar, sugar in the country during the past 10 years. देखो पास्ट 10 ईयर्स से कंट्री में सरप्लस प्रोडक्शन ही हो रहा है शुगर का। देखो पास्ट 10 ईयर्स से सरप्लस प्रोडक्शन हो रहा था, लेकिन 2016-17 में, 2016-17 में ड्रॉट आ गया एक, और उसके कारण इंडिया के शुगर का प्रोडक्शन कम हो गया था। तो कंसिस्टेंट नहीं है ये प्रोडक्शन, कंसिस्टेंट नहीं है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई। सेकंड इसका मतलब सही है, क्या है, India provide export assistance for export of sugar. बिल्कुल इंडिया जो है शुगर के एक्सपोर्ट के लिए एक्सपोर्ट असिस्टेंट देता है, लेकिन डब्ल्यू टी ओ के रूल के अकॉर्डिंग 2023 के बाद इंडिया को ये स्टॉप करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, तो इसका आंसर क्या आ गया हमारा सी, इंडिया को जो ये एक्सपोर्ट असिस्टेंट देते हैं ये रोकनी पड़ेगी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे। Post matric scholarship for S C scheme क्या है? The scheme is implemented by ministry of social justice and empowerment. बिल्कुल इसको कौन इंप्लीमेंट कर रहा है? Social justice and empowerment. Second है इसमें जो, अ, वो होगी सेंट्रल और स्टेट का कंट्रीब्यूशन होगा स्कॉलरशिप में, वो होगा सिक्सटी टू फोर्टी, ये भी सही है। कौन सा होगा? सिक्सटी टू फोर्टी होगा। तो क्या होगी? सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होगी। कब से स्टार्ट होगी? 2021 से 22 में स्टार्ट होगी, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे। इंडिजिनस प्लेक ब्रैकीथेरेपी, याद रखना अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही थी क्योंकि अभी इसको वो अलाउड किया गया है, ठीक है। तो कब कहाँ पे ये हो रही है? तो ये किसके लिए? आई कैंसर के लिए। आई कैंसर को ट्रीट करने के लिए ब्रैकीथेरेपी है, इंडिजिनस प्लेक ब्रैकीथेरेपी। बार्क ने इसको, बा-, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने इसको वो किया है डेवलप। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर को बना था 1954 में बना था। इंडिया का चीफ न्यूक्लियर, अ, रिसर्च फैसिलिटी है ये, ठीक है। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई में इसके हेडक्वार्टर है, ठीक है। और कौन से डिपार्टमेंट के अंदर है? डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर है। किसने है? डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर ये आता है, ठीक है। तो ये है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के बारे में। और ये आ गया इंडिजिनस प्लेक ब्रैकीथेरेपी किसके लिए है? तो आई कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए ये है, ठीक है। और मेनली इसमें एक जो, अ, वो होता है ना एक एलिमेंट रूथेनियम, वो मेनली इसमें मेटल यूज़ किया जाता है, रूथेनियम इसमें ये यूज़ किया जाता है एलिमेंट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पे, स्टेट फूड कमीशन के बारे में बताना है। किसके बारे में बताना है? स्टेट फूड कमीशन के बारे में बताना है। फर्स्ट है they are statutory bodies created under national food security act 2013। बिल्कुल ये जो है स्टेट फूड कमीशन क्या एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर बनी है। सेकंड है two or more state can constitute joint state food commission with permission from central government. बिल्कुल ये भी कर सकते हैं। थर्ड है the state food commission have the power to inquire the violation of entitlement under national food security act. बिल्कुल ये भी सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट इसकी सही है। और इसके अंदर क्या हो गया, एन एफ एस ए के अंदर हमें क्या करना है, एक distance, sorry, district grievance redressal officer आपको बिठाना होगा, ठीक है, जो सब डिस्ट्रिक्ट्स में, इन ऑल डिस्ट्रिक्ट्स, ताकि जो, अ, हमारे जो ग्रीवेंस रिड्रेसल है एग्रीव्ड पर्सन की वो जल्दी से जल्दी हो सके, ठीक है। अ, तो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पे, क्या बोलता है, सेंट्रल जू अथॉरिटी के बारे में बताना है। ये स्टैट्यूटरी बॉडी है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर, बिल्कुल ये क्वेश्चन भी हम करा चुके हैं। लार्जेस्ट जो इंडिया में कलकत्ता में है, नहीं, लार्जेस्ट जो इंडिया में कहाँ पे है, तमिल उसमें आंध्रा में, सॉरी, ठीक है, कहाँ पे है? आंध्रा में है। कौन सा? Shri Venkateshwara zoological park, Shri Venkateshwara zoological park है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई, सेकंड रॉन्ग हो गई, फर्स्ट सही है, तो देख लेते third. No zoo can function in India without recognition from central zoo authority, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो फर्स्ट एंड थर्ड सही है, तो आंसर आ गया सी, ठीक है। और इसमें मेंबर्स कितने होते हैं इस अथॉरिटी में? क्या होते हैं? एक तो चेयरमैन होते हैं, ठीक है, एक तो चेयरमैन होते हैं इनके, इनके जो चेयरमैन होते हैं ना, याद रखना, इसके जो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं union minister of ministry of environment forest and climate change, ये इसके चेयरमैन होते हैं, ठीक है, बस। और एक तो चेयरमैन होते हैं, एक टेन मेंबर्स का ग्रुप होता है, कितने होते हैं? टेन मेंबर्स होते हैं। और, और क्या है, एक मेंबर सेक्रेटरी होते हैं, एक मेंबर सेक्रेटरी होते हैं यहाँ पे, ये इसका कंपोजिशन है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर आगे नाइन्टी टू पे। Apex committee for implementation of Paris agreement हमें बताना है, तो देख लेते हैं। फर्स्ट है the body will be headed by prime minister, prime minister इसको हेड करेंगे, याद रखना प्राइम मिनिस्टर इसको हेड नहीं करेंगे, इसको करेंगे कौन? सेक्रेटरी, कहाँ के? Ministry of environment forest and climate change के, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर इसको हेड नहीं करेंगे। Second, the body will regulate the carbon market in India acting as national authority under Paris climate deal, बिल्कुल ये एक कार्बन को भी, कार्बन मार्केट के को भी रेगुलेट करेगी, तो इसका आंसर हो गया बी, फर्स्ट इसका रॉन्ग है, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री पे, ऑक्टेन नंबर के बारे में बताना है। A high octane number refers better quality of petrol, बिल्कुल हाई ऑक्टेन नंबर का मतलब होता है बेटर क्वालिटी ऑफ पेट्रोल, ठीक है। और सेकंड है कि in India petrol with octane number hundred is not sold, ऐसा नहीं है, इंडिया में भी ऑक्टेन नंबर हंड्रेड से सोल्ड हो रहा है। कौन सा, क्या आपने सुना है कोई ऐसा जो इंडिया में sold, Indian Oil, Indian Oil जो कंपनी है वो इसको सेल कर रही है। Indian Oil ministry of petroleum के अंडर जो पीएसयू आती है ये हंड्रेड ऑक्टेन नंबर के साथ ऑयल को पेट्रोल बेच रही है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट हो गई रॉन्ग, और सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होते ही आंसर आ गया A. Engine with high compression ratio need high octane number और हाई परफॉर्मेंस भी होगी उसकी, ठीक है। जिसका कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा होगा उसको ऑक्टेन नंबर भी ज़्यादा चाहिए और उसकी एफिशिएंसी भी ज़्यादा होगी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर पे, हमें बताना है ई ट्वेंटी के बारे में, ई ट्वेंटी के बारे में हमें बताना है। E twenty is a blend of twenty percent ethanol with diesel. देखो याद रखना ई ट्वेंटी में क्या था, हमें ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल तो मना मिलाना था, लेकिन डीजल में नहीं, कहाँ पे मिलाना था? पेट्रोल में। कहाँ पे मिलाना था? पेट्रोल में। तो ये पहली स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई। यस, अल्टरनेटिव फ्यूल की तरह तो यूज़ किया जा सकता है, लेकिन डीजल में नहीं, इसको किस में यूज़ करेंगे? पेट्रोल में इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन सेकंड स्टेटमेंट पे, it is being adopted as it has higher energy content than that of gasoline and diesel. ये इसलिए अडोप्ट किया जाता है कि इसमें ज़्यादा वो हो, हायर एनर्जी कंटेंट है गैसोलीन से, ऐसा नहीं है। एनर्जी कंटेंट तो इसका क्या हो जाता है, कम हो जाता है, लो एनर्जी कंटेंट है इसका, लेकिन ग्रीन हाउस गैस का एमिशन कम करता है, इसलिए इसको यूज़ करने की बात चल रही है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। Third, blend over E twenty are highly corrosive for older vehicles. अगर हम ई ट्वेंटी का ब्लेंड करते हैं तो ये ज़्यादा ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोरोसिव हो जाएगा, जंग लग जाएगी व्हीकल्स में। तो ये भी स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट एंड सेकंड रॉन्ग है, थर्ड स्टेटमेंट सही है।
ठीक है, तो 94 का आंसर क्या आ गया, सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पे। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यूपीएससी में भी क्वेश्चन आ चुका है। फर्स्ट है the main threats including hunting in Pakistan and power line, specially high voltage transmission line with multiple overhead wires, बिल्कुल। सेकंड है it can be sighted in desert national park, yes desert national park कहाँ पे, राजस्थान। ये तीन ही जगह देखा जाता है, एक तो डेजर्ट नेशनल पार्क में, एक रोला पादू पाडू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि कहाँ पे है, आंध्रा में है, यहाँ पे देखा जाता है। और एक तीसरी जगह है Karera wildlife sanctuary, Karera wildlife sanctuary ये कहाँ पे है, एमपी में है। तो ये तीन ही जगह देखा जाता है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड तीन ही जगह देखा जाता है, एक तो डेजर्ट नेशनल पार्क में जो राजस्थान में, एक रोला पादू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आंध्रा में है, और एक करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो एमपी में है। तो दोनों ही स्टेटमेंट इसकी सही है। और क्या है, राजस्थान का स्टेट बर्ड भी है ये, ठीक है, इसलिए राजस्थान गवर्नमेंट ने प्रोजेक्ट, अ, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी शुरू कर रखा है। और फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीसीज है ये। और आईयूसीएन की बात करें, आईयूसीएन स्टेटस में ये है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड। और साइट्स में किस में आती है ये, साइट्स में अपेंडिक्स 1 में आती है। और डब्ल्यू पी ए में कहाँ आती है, डब्ल्यू पी ए में भी ये शेड्यूल 1 में आती है, ठीक है। तो ये सारे सही हैं, तो आंसर आ गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पे। हमें लेपर्ड्स बताने कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। चीज़ याद रखना, लेपर्ड्स जो है ना इंडिया में हर जगह पाए जाते हैं, हर जगह एक्सेप्ट दो जगह को छोड़ के, एक तो डेजर्ट्स को छोड़ के और एक, एक तो डेजर्ट्स को छोड़ के और एक मैनग्रोव्स को छोड़ के, हर जगह पाए जाते हैं एक्सेप्ट डेजर्ट्स एंड मैनग्रोव्स। तो सुंदरबंस में क्या मैनग्रोव्स हैं, तो यहाँ भी नहीं पाए जाएंगे। डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान में डेजर्ट है, वहाँ पे भी नहीं पाए जाएंगे, तो कहाँ पाए जाएंगे, कान्हा। और हर जगह पाए जाते हैं इंडिया में, केवल और केवल डेजर्ट्स और मैनग्रोव्स में लेपर्ड्स नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना हमेशा, ठीक है। तो आ गया इसका 3 सही है और केवल 3 सही है, तो आंसर क्या आ गया, ए, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पे, एनटीसीए के बारे में बताना है, national tiger conservation authority, national tiger conservation authority. First है it ensures critical support for tiger conservation in India by including scientific information technology and legal support for better implementation of tiger conservation plan, बिल्कुल ये सही है। सेकंड है its membership also include MPs, इसकी मेंबरशिप में एमपीज भी होते हैं, बिल्कुल ये भी सही है। तो आंसर क्या आ गया, सी। एनटीसीए कब बनी थी, एनटीसीए कब बनी थी, 2005 में। कौन सी बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। किसने इसको रिकमेंड किया था, टाइगर फोर्स ने, टाइगर टास्क फोर्स एक बनी थी, उसने इसको रिकमेंड किया था, ठीक है। याद रखना इसमें कितने मेंबर्स होते हैं, याद रखना इसमें एमपीज कितने होते हैं, 3 एमपी होते हैं, 2 लोकसभा से होते हैं और एक राज्यसभा से एमपी होता है, ठीक है। और क्या होते हैं, अ, 8 एक्सपर्ट्स होते हैं इसमें, कितने होते हैं, 8 एक्सपर्ट्स या प्रोफेशनल्स मान लो, जो कि वाइल्ड लाइफ में जिनका कंजर्वेशन में ज़्यादा एक्सपीरियंस हो, ज़्यादा क्वालिफिकेशन हो, ठीक है। 8 एक्सपर्ट्स होते हैं और 3 एमपी होते हैं। और एक याद रखना एक इंस्पेक्टर जनरल होता है यहाँ पे, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट होता है, वो भी इसका पार्ट होता है। ये प्रोजेक्ट टाइगर का इंचार्ज भी है, क्या है ये, incharge of project tiger, incharge of प्रोजेक्ट टाइगर, ये एक्स ऑफिशियो मेंबर सेक्रेटरी है यहाँ का, ठीक है। तो एनटीसीए के बारे में पता चल गया, आंसर आ गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पे। 98 हमें क्या बोलता है, बंगाल टाइगर के बारे में बताना है। सबसे पहले it is critically endangered species, याद रखना बंगाल टाइगर क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है, केवल इंडेंजर्ड स्पीसीज है। तो फर्स्ट हो गया रॉन्ग, ठीक है, क्या है, ओनली इंडेंजर्ड है, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है। सेकंड है it is covered under schedule 1 of W P O, W P O के शेड्यूल 1 में आता है, बिल्कुल ये तो सही है। थर्ड है ये अपेंडिक्स 1 में आता है, बिल्कुल ये भी सही है। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, second and third, first wrong है। आईयूसीएन में क्या है, इंडेंजर्ड है। इंडिया के, इंडिया में क्या है, total 70% tiger global tiger population का 70% इंडिया में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा टाइगर कहाँ पे पाए जाते हैं, कर्नाटका में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, उसके बाद उत्तराखंड में पाए जाते हैं। अ, इंडिया में किसी को, यस, इंडिया में एक, एक शहर है जिसको टाइगर कैपिटल भी बोला जाता है। इंडिया में एक टाइगर कैपिटल शहर को भी बोला जाता है, कौन से, Nagpur. Tiger capital of India किसको कहा जाता है, नागपुर को, ठीक है। बस यही है इसमें। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पे, Dibru Saikhowa national park and Pobitora wildlife sanctuary. Dibru Saikhowa national park is a national park as well as biosphere reserve. ये जो है नेशनल पार्क भी है और बायोस्फीयर रिजर्व भी है, बिल्कुल सही है ये, ये बायोस्फीयर रिजर्व भी है और वो भी है। सेकंड है both are situated on bank of Brahmaputra river. Yes, दोनों ही ब्रह्मपुत्रा रिवर पे हैं। जो पोबितोरा है वो साउदर्न पे है, साउदर्न ब्रह्मपुत्रा उस पे है। थर्ड है both Dibru Saikhowa national park and Pobitora wildlife sanctuary है tiger in their natural habitat. यहाँ पे क्या होता है, टाइगर होते हैं उनके नेचुरल हैबिटेट में, तो बिल्कुल डिब्रू सैखोवा यहाँ पे टाइगर भी पाए जाते हैं उनके नेचुरल हैबिटेट में, तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। और मेनली दोनों ही कहाँ पे हैं, असम में है, दोनों ही कहाँ पे हैं, असम में है, ठीक है। और बस और क्या, पोबितोरा को तो एक मिनी काजीरंगा भी बोला जाता है, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्या बोला जाता है, मिनी काजीरंगा भी बोला जाता है, ठीक है। और जो ये डिब्रू सैखोवा है ये लार्जेस्ट स्वैम्प फॉरेस्ट है नॉर्थ ईस्ट का, लार्जेस्ट स्वैम्प फॉरेस्ट है नॉर्थ ईस्ट का। <clears throat> और इसी को इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी डिक्लेयर किया गया है, किसको, डिब्रू सैखोवा को, ठीक है। तो आंसर आ गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 100 पे, क्या बोलता है, Mahanadi river is largest of peninsular rivers. Peninsular rivers में जो महानदी है वो सबसे लार्जेस्ट है, नहीं महानदी नहीं है, ये थर्ड लार्जेस्ट है। पहली लार्जेस्ट कौन सी, गोदावरी, और उसके बाद आती है कृष्णा, और उसके बाद आती है महानदी, थर्ड नंबर पे आती है। Second, Shivnath, Hasdeo and Mand are tributaries of Mahanadi, बिल्कुल ये इसकी ही ट्रिब्यूटरीज हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड सही है, तो आंसर आ गया बी, ठीक है, आंसर आ गया बी। और ये महानदी ओरिजिनेट कहाँ से होती है, near Sihawa in Bastar hills in Chhattisgarh, ठीक है, छत्तीसगढ़ से ये ओरिजिनेट होती है, अमरकंटक के साउथ से। तो देखिए आज के 100 क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। हमारे फरवरी के करंट अफेयर्स अब कंप्लीट हो जाते हैं, इसके बाद आएंगे हमारे मार्च के करंट अफेयर्स, और टोटल हम जुलाई या अगस्त तक ही करंट अफेयर्स इसके करने वाले हैं, ठीक है। तो 3-4 या महीने के और करंट अफेयर्स बचे हुए हैं। तो इसी नोट पे आज का लेक्चर हम खत्म करते हैं। तो अगर हमें आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके जाना, और प्लीज़ आप सब्सक्राइब करवाओ, अपने फ्रेंड्स से सब्सक्राइब करवाओ, उनको बोलो चैनल सब्सक्राइब करें। तो इसी नोट पर आज का लेक्चर खत्म करते हैं। तो thank you very much, bye bye.